Congress के जो मुख्यमंत्री रहे हैं विनोदानंद झा, हम कोट कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि बिहार में एक शूद्र मुख्यमंत्री बना है, इसलिए गंगा में जो है वो आग लग गई है।
हम्म।
गैस रिसाव हुआ था और गंगा में आग लग गई थी। तो उन्होंने, हम कोट करते हुए कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि बिहार में एक शूद्र मुख्यमंत्री बना है, इसलिए गंगा में आग लग गई। तो सामंतवाद की शुरुआत तो वहीं से होती है। लठैत वो लोग थे जो पहले नब्बे से पहले लाठी नहीं उठाते थे।
हम्म। अच्छा।
नब्बे से पहले लाठी एक तरफा उठती थी, लेकिन नब्बे के बाद पिछड़े और दलित भी लाठी उठाए, वो लठैत थे।
हम्म।
कुछ दिन पहले तक लेफ्ट सबसे अच्छी पार्टी हुआ करती थी कन्हैया के लिए, अभी Congress है और आगे जाके बीजेपी होगी।
कन्हैया कुमार कह रहे हैं कि हम Congress इसलिए ज्वाइन किए हैं कि, कि यहाँ पे आज़ादी है, आज़ादी है, यहाँ पे हम जय भीम बोल सकते हैं, जय सरदार बोल सकते हैं।
देखिए, नीतीश कुमार भी जय सरदार और पटेल सम्मेलन में चल जाते हैं, ठीक है, और जब जब नेता को वोट होना, वोट लेना होता है तो जय भीम का नारा भी लग जाता है, ठीक है।
हाँ। हाँ, ये तो बात है।
लेकिन सवाल है कि कन्हैया से कि आप लाल सलाम बोल सकते हैं Congress में? यह नेता का काम होता है कि भाई आ, हाँ, अपने सर को हमेशा सर ही बोलना, ठीक है, ताकि उस उनके उनका जो सर है उसमें वो घुसा रहे।
जिसके साथ सीटिंग है। हम्म।
नेता का काम है इलास्टिक, नेता इलास्टिक होता है।
अच्छा।
ज्योतिरादित्य सिंधिया मनमोहन सिंह का तारीफ करते करते नहीं थकते थे, आज पीएम, आज मोदी जी का तारीफ करते करते नहीं थक रहे हैं।
बीजेपी।
तो नेता का ही काम है। आज राहुल की तारीफ कर रहे हैं, हो सकता है भविष्य में वो नरेंद्र मोदी का तारीफ करने लगे। कन्हैया किसका वोट दिलवा सकते हैं? कन्हैया लेफ्ट में भी थे तो बिहार में जो है कन्हैया की जो पार्टी है सीपीआई को वोट नहीं मिलती है सर, वोट माले को मिलती है।
कन्हैया कुमार कह रहे हैं कि हमारा कोई बैकग्राउंड नहीं है।
कन्हैया को ऐसा नहीं कि मौका तो नहीं मिला, आप भी अपनी ख्याति बढ़ा सकते थे। आपको 2019 का चुनाव दिया गया, 2020 का चुनाव दिया। 2019 में आप नील बटा सन्नाटा रहे और 2020 में जहां महागठबंधन RJD 75 सीट लाकर बड़ी पार्टी बनती है, आप अपने पार्टी को कितना सीट दिलाए? दो, मात्र दो।
हाँ, तो
तो आप भी ख्याति ले सकते थे। ख्याति ऐसे नहीं मिलती है, ख्याति कमाना पड़ता है। ख्याति कोई बाजार में बिकने वाला चीज नहीं है। बाहां फैलाए हुए खड़े हैं राहुल गांधी, क्या पृष्ठभूमि उनकी?
हम्म।
कौन है मोतीलाल नेहरू, कौन है पंडित नेहरू, कौन है इंदिरा गांधी, कौन है राजीव गांधी, कौन है संजय गांधी, कौन है सोनिया गांधी, कौन है प्रियंका गांधी, कौन है राहुल गांधी? ये क्या है? ये पृष्ठभूमि नहीं है तो क्या है?
सामाजिक न्याय के लड़ाई लड़ने वाले लोग कोई तो कर्पूरी ठाकुर का नाम लेते हैं, जगदेव बाबू का नाम लेते हैं, Lalu Yadav का नाम छोड़ देते हैं। का?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। Lalu Yadav का नाम वो लेते थे, लेकिन इस बार वो नहीं लिए।
हाँ।
कन्हैया कुमार तारापुर उपचुनाव में ही क्यों आए?
हम्म। हम्म, सवाल तो बनता है।
कुशेश्वर स्थान में ही क्यों आए? क्यों पप्पू यादव की तरह वो सड़क पे नहीं घूम रहे थे बाढ़ में, कोरोना काल में, शमशान घाट क्यों नहीं घूम रहे थे, अस्पताल में क्यों नहीं घूम रहे? आज वोट लेना है तो हम सबसे बड़े हितैषी हैं, और जब लोगों की मदद करना था तो पप्पू यादव सड़क पे रहेगा।
हम्म।
थोड़ा बहुत तेजस्वी का भी विजुअल आया कि भाई इधर उधर गया, लेकिन मेन जगह पे तो पप्पू यादव ही थे, ग्राउंड पे तो पप्पू यादव ही थे।
हम्म। हाँ, ग्राउंड पे वो थे।
तो आज कन्हैया कुमार को वोट लेना है तो आ गए हैं।
हम्म।
सीपीआई के फायर ब्रांड नेता कन्हैया कुमार Congress ज्वाइन कर लिया है और Congress ज्वाइन करने के बाद पहली बार बिहार में आए। बिहार में जब आए तो उन्होंने भाषण दिया सदाकत आश्रम में कि लालू और नीतीश ने तीस सालों में बिहार को क्या दिया है। तो इस मुद्दे पे बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार Sunny Ji हैं। बताइए, क्या दिया है बिहार को नीतीश और लालू ने?
देखिए, कन्हैया कुमार, कॉमरेड कन्हैया कुमार अब कांग्रेसी कन्हैया कुमार हो गए हैं। उन्होंने सवाल किया कि 30 साल में बिहार में क्या हुआ, लेकिन शायद वो उस भीड़ को देखकर उत्साहित हो गए और उत्साहित होकर उन्होंने Congress के ही सरकार से पूछ लिया कि 30 साल में बिहार में क्या हुआ, क्योंकि राबड़ी देवी की सरकार में Congress भी गठबंधन में थी, ठीक है।
अच्छा।
और 2015 में जब महागठबंधन बना तो जेडीयू, Congress और RJD तीनों थी। यानी वो Congress से ही सवाल पूछ रहे हैं, Congress के उन बड़े नेताओं से पूछ रहे हैं, उन मंत्रियों से पूछ रहे हैं कि जो उस राबड़ी देवी के कार्यकाल में हो या जो नीतीश जी मुख्यमंत्री थे उस कार्यकाल में जो मंत्री पद पे रहे, शिक्षा मंत्री पद पे रहे, अशोक चौधरी रहे और बहुत सारे नेता, उनसे ये सवाल पूछ रहे कि उन्होंने क्या किया। तो कन्हैया कुमार, कॉमरेड कन्हैया कुमार, कांग्रेसी कन्हैया कुमार बनने के बाद Congress से ही सवाल पूछ रहे हैं। वो लालू और नीतीश से सवाल नहीं पूछ रहे, वो Congress से ही सवाल पूछ रहे हैं कि आपने तीस साल का, तीस साल में जो है बिहार में क्या दिया। जो सवाल नरेंद्र मोदी Congress से पूछती है कि सत्तर साल में आपने भारत को क्या दिया, भारत में क्या विकास किया।
कन्हैया तो कह रहे हैं कि बिहार को बिहार बनाने में Congress का ही सबसे बड़ा हाथ है।
बिहार को बिहार बनाने में Congress का हाथ है, ये तो हमें नहीं पता कि कैसे हाथ है, क्या बिल्डिंग है एक बिहार या क्या है बिहार, हाथ क्या है। सभी उन लोगों का हाथ है जो देश की आज़ादी में थे, सभी लोगों ने बिहार बनाया और ऐसा कुछ नहीं कि Congress का हाथ है।
हम्म।
हाँ, अगर हम Congress की, उन्होंने कहा कि जन आंदोलन की शुरुआत, क्रांति की शुरुआत जो है वो बिहार से होती है, तो फिर वो अपने Congress को ही घेर गए।
अच्छा।
संपूर्ण क्रांति कब हुई? आपातकाल। आपातकाल किसने लगाया?
इंदिरा गांधी।
इंदिरा गांधी। कौन थी इंदिरा गांधी?
बस Congress की नेता।
Congress की प्रधानमंत्री थी। बिहार में उस समय किसकी सरकार थी?
बिहार में Congress की सरकार थी।
अब्दुल गफूर मुख्यमंत्री थे।
हम्म।
छात्रों पे उन्होंने गोली चलवाया, उसके विरोध में छात्र जो है इकट्ठा हुए और उसके बाद जो है गुजरात से जो आंदोलन चला था मेस को लेकर, उसके बाद पूरा व्यापक स्तर पे जयप्रकाश नारायण निकलते हैं और संपूर्ण क्रांति का नारा देते हैं। तो क्रांति की शुरुआत किसके विरोध में हुई? Congress के विरोध में हुई। फिर वो Congress को ही घेर देते हैं।
घूम फिर के वो Congress को ही अटैक कर रहे हैं। कल का जो उनका भा, भाषण आया है वो Congress पे ही अटैक कर रहे हैं।
अच्छा, कन्हैया कुमार कह रहे हैं कि हमारा कोई बैकग्राउंड नहीं है, हम हम मतलब कि एक ऐसे समाज से आते हैं, ऐसे घर से आते हैं जिसका कोई राजनीतिक पृष्ठभूमि नहीं है, और Congress में जब आए हैं तो उसका तो पृष्ठभूमि उसी तरह से रहा है। इस पे क्या कहिएगा?
देखिए, कन्हैया कुमार कह रहे हैं कि पृष्ठभूमि, आप जिसकी बात कर रहे थे और कह रहे थे कि बाह फैलाए हुए खड़े हैं राहुल गांधी, क्या पृष्ठभूमि उनकी?
हम्म। हम्म।
कौन है मोतीलाल नेहरू, कौन है पंडित नेहरू, कौन है इंदिरा गांधी, कौन है राजीव गांधी, कौन है संजय गांधी, कौन है सोनिया गांधी, कौन है प्रियंका गांधी, कौन है राहुल गांधी? ये क्या है? ये पृष्ठभूमि नहीं है तो क्या है? ये तो पृष्ठभूमि है ना। और आप देखिए, कन्हैया अब हो गए हैं नेता। कुछ दिन पहले तक लेफ्ट सबसे अच्छी पार्टी हुआ करती थी कन्हैया के लिए, अभी Congress है और आगे जाके बीजेपी होगी। हो सके कोई आ, आगे उसको किसी और पार्टी में चल जाए, एनसीपी में चल जाए, बीएसपी में चल जाए, किसी में चल जाए।
हम्म।
उसको नेता का काम है इलास्टिक, नेता इलास्टिक होता है।
अच्छा।
ज्योतिरादित्य सिंधिया मनमोहन सिंह का तारीफ करते करते नहीं थकते थे, आज पीएम, आज मोदी जी का तारीफ करते करते नहीं थक रहे हैं।
बीजेपी,
तो नेता का ही काम है।
सही बात,
आज राहुल की तारीफ कर रहे हैं, हो सकता है भविष्य में वो नरेंद्र मोदी का तारीफ करने लगे कि बहुत बढ़िया नेता है, सबसे अच्छा नेता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो जो पृष्ठभूमि की बात करिए, देखिए राजनीति ऐसा चीज है कि आप जो है नेता पैसे से नहीं बन सकते हैं।
हम्म।
उन्होंने ख्याति की जो बात की, ख्याति लोगों को ऐसे ही नहीं मिलता है। अब्दुल कलाम को ख्याति ऐसे नहीं मिल गया, लालू प्रसाद यादव को ख्याति ऐसे नहीं मिल गया, कुछ जरूर बात होगी इसलिए उनको ख्याति मिला। और जहां बात कर रहे हैं कि आप परिवारवाद का बात कर रहे हैं, वो अनडायरेक्ट रूप से परिवारवाद का ही बात की है। तो जननी जो परिवारवाद की है भारत की राजनीति में, वो Congress रही है। अगर विदेश में भी बात करें तो अमेरिका में भी वो चीज़ है। जॉर्ज बुश हुआ, सीनियर जॉर्ज बुश हुआ, बिल क्लिंटन हुआ, हिलेरी क्लिंटन हुई, पाकिस्तान में शेख हसीना है, मुजीबुर रहमान है, तो लोग उस पर विश्वास जताते हैं। प्रकाश झा डायरेक्टर हैं Bihar के, बहुत अमीर हैं, बहुत अमीर हैं, जेडीयू से चुनाव भी लड़ चुके हैं सांसद का, पैसा बहुत था लेकिन उनको जनाधार नहीं था, नहीं जीते।
हाँ। जीत नहीं, हाँ।
तो आप कंपेयर कर रहे हैं कन्हैया को, ऐसा नहीं कि मौका तो नहीं मिला, आप भी अपनी ख्याति बढ़ा सकते थे।
हम्म।
आपको 2019 का चुनाव दिया गया, 2020 का चुनाव दिया, 2019 में आप नील बटा सन्नाटा रहे, ठीक है, चुनाव सब हारता उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप नील बटा सन्नाटा रहे।
चुनाव। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
और 2020 में जहां महागठबंधन RJD 75 सीट लाकर बड़ी पार्टी बनती है, आप अपने, आप अपने पार्टी को कितना सीट दिलाए?
हम्म।
दो, मात्र दो।
हाँ, तो
तो आप भी ख्याति ले सकते थे। ख्याति ऐसे नहीं मिलती है, ख्याति कमाना पड़ता है। ख्याति कोई बाजार में बिकने वाला चीज नहीं है। नरेंद्र मोदी जब पृष्ठभूमि की बात आएगी तो नरेंद्र मोदी का कौन सा पृष्ठभूमि है?
हाँ, वो तो चाय बेचते थे।
उन्होंने भी अपनी ख्याति बनाई, उन्होंने लोहा मनवाया। आपके पास लोकतंत्र में सबके पास मौका है, लेकिन अगर किसी को मिल रहा है तो आप इसको ये नहीं कह सकते कि ख्याति उसके पास वो छाती में लगा। आपके पास वो ख्याति आप बना नहीं सके, इसलिए वो छाती में नहीं रखे हुए हैं।
हम्म, यही मलाल है उनको।
सीधा सा बात है। हाँ, हो सकता है।
अच्छा, एक बात बताइए, जब वो बात करते हैं सामाजिक न्याय के लड़ाई लड़ने वाले लोग की, तो कर्पूरी ठाकुर का नाम लेते हैं, जगदेव बाबू का नाम लेते हैं, Lalu Yadav का नाम छोड़ देते हैं, का है?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। Lalu Yadav का नाम वो लेते थे, लेकिन इस बार वो नहीं लिए हैं।
हाँ।
और आप कह रहे हैं सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय एक शब्द नहीं है।
हाँ।
सामाजिक न्याय की परिभाषा जो है, शायद 1990 से पहले का सामाजिक न्याय किसी ने देखा नहीं था कि जब बीपी मंडल मुख्यमंत्री बनते हैं तो जो Congress के जो मुख्यमंत्री रहे हैं विनोदानंद झा, हम कोट कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि बिहार में एक शूद्र मुख्यमंत्री बना है, इसलिए गंगा में जो है वो आग लग गई है।
हाँ। हम्म। हम्म।
गैस रिसाव हुआ था और गंगा में आग लग गई थी, तो उन्होंने, हम कोट करते हुए कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि बिहार में एक शूद्र मुख्यमंत्री बना है, इसलिए गंगा में आग लग गई। तो सामंतवाद की शुरुआत तो वहीं से होती है। उसके बाद आप कर्पूरी ठाकुर का उन्होंने नाम लिया।
हम्म।
कर्पूरी ठाकुर का जब उन्होंने नाम लिया तो कर्पूरी ठाकुर जब मुंगेरी लाल कमीशन बीस परसेंट जो पिछड़ों को आरक्षण की बात करते हैं तो उसका विरोध करने वाले कौन लोग थे?
हम्म। हम्म।
सामंतवाद भी सॉफ्ट और हार्ड है, इतना आप समझ लीजिए।
अच्छा।
ये जो शब्द निकल के आ रहे हैं कि तीस साल में क्या हुआ, वो बार बार नीतीश और लालू के पिछड़ों का जो शासन है उस पर काउंटर किया जाता है कि इनके शासन में कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप बताइए ना कि उन्नीस सौ नब्बे से पहले बिहार की स्थिति क्या थी? कौन सी किताब है जो उन्नीस सौ नब्बे से पहले की स्थिति दिखा रही है? कोई किताब है, कोई लेखक है, कोई राइटर है, कोई पत्रकार है जो उन्नीस सौ नब्बे के पहले की स्थिति दिखा दे? जब भी बात होती है उन्नीस सौ नब्बे से होती है। और सामाजिक न्याय का then ये है कि उन्नीस सौ नब्बे में जो जिस उन्नीस सौ नब्बे से पहले जो मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर डरा करते थे अपने मंत्री से, the Lallan top का स्टोरी हम उसको आपको कोट कर रहे हैं, the Lallan top की स्टोरी है, लेकिन उन्नीस सौ नब्बे के बाद ऐसा कोई उदाहरण नहीं आया है।
सौरभ द्विवेदी, Saurabh Dwivedi.
उन्नीस सौ नब्बे के बाद न पिछड़े न दलित कहीं डरे सहमे नहीं दिखे। पहले जो है जवाब उधर से आता था, ठीक है, इधर से कोई जवाब नहीं दिया जाता था, लेकिन नब्बे में जो है वो जो पिछड़े और दलित उसको बताया गया कि आप भी बेहतर जिंदगी जी सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और दो हज़ार पंद्रह के चुनाव में जब नीतीश कुमार को बोला गया कि नीतीश कुमार का हम छाती तोड़ देंगे, एक सांसद थे जो पूर्व सांसद थे जहानाबाद के, उन्होंने बयान दिया कि हम नीतीश कुमार का छाती तोड़ देंगे, तो Lalu Yadav कहते हैं कि वहीं पे Lalu Yadav खड़ा है।
हम्म।
और नीतीश और लालू का ये सामाजिक न्याय ही है कि आज सामाजिक न्याय जो सबसे बड़ा सामाजिक न्याय हुआ वो नब्बे के बाद ही हुआ, पिछड़े दलित और जो विकास के भी काम हुए हैं वो दो हज़ार पाँच के बाद नीतीश कर रहे हैं। यानी तीस साल का ये शासन जो है बिहार की राजनीति में खास करके पिछड़े और दलितों के लिए, अल्पसंख्यकों के लिए सबसे बेहतरीन है। और Lalu Yadav ने कहा हम फिर कोट कर रहे हैं कि ये नब्बे के पहले का Bihar नहीं है कि तुम नीतीश कुमार का छाती तोड़ दोगे, ये नब्बे के बाद का Bihar है।
हम्म।
जब तबला बजेगा दिन दिन तो एक आदमी पे बैठेगा तीन तीन।
तो तीन।
उन्होंने ये बयान दिया। और जब लठैत की बात हो रही है, उन्होंने कहा कि पढ़े लिखे लठैत, लठैत कौन थे?
मनोज झा के बारे में बोल रहे थे।
ठीक है, किसी के बारे में बोले, लठैत कौन थे? लठैत वो लोग थे जो पहले नब्बे से पहले लाठी नहीं उठाते थे।
हम्म। अच्छा।
नब्बे से पहले लाठी एक तरफा उठती थी, लेकिन नब्बे के बाद पिछड़े और दलित भी लाठी उठाए, वो लठैत थे।
हम्म। अच्छा।
लठैत का अर्थ ये हुआ कि लाठी की लड़ाई लाठी से होगी, लोकतंत्र की लड़ाई लोकतंत्र से होगी और वोट की लड़ाई वोट से होगी।
अपने हक के लड़ाई के लिए। हम्म।
तो हक के लिए ला, ला, आप लाठी की बात करें, लाठी तो गांधी ने भी उठाया था।
हम्म। देश को आज़ादी दिलाए थे। एक बात बताइए, कन्हैया कुमार कह रहे हैं कि हम Congress इसलिए ज्वाइन किए हैं कि, कि यहाँ पे आज़ादी है, आज़ादी है, यहाँ पे हम जय भीम बोल सकते हैं, जय सरदार बोल सकते हैं।
देखिए, नीतीश कुमार भी जय सरदार और पटेल सम्मेलन में चल जाते हैं, ठीक है, और जब जब नेता को वोट होना, वोट लेना होता है तो जय भीम का नारा भी लग जाता है, ठीक है।
हाँ। हाँ, ये तो बात है।
लेकिन सवाल है कि कन्हैया से कि आप लाल सलाम बोल सकते हैं Congress में? क्योंकि लाल सलाम का जब आप परिभाषित कर रहे थे उसको, तो हमने कहा लाल सलाम का मतलब होता है इनकलाब जिंदाबाद। तो क्यों नहीं आपने हर समय जाते थे तो लाल सलाम से शुरुआत करते थे, क्यों ना आप Congress में गए, वहाँ पे बयान दिए कल लाल सलाम से शुरुआत होती इसकी, क्या दिक्कत था?
हो सकता है बोल भी दे,
Congress में लाल, Congress में लाल सलाम क्यों नहीं बोल सकते हैं?
हो सकता है बोल भी दे।
कौन रोका है? जय भीम बोलने कौन रोका है? हर पार्टी बोलती है, जहां उसको लगता है कि एडजस्ट करना एडजस्ट कर लेती है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
हाँ।
अब उन्होंने एक बयान और दिया कि Congress ऐसी पार्टी है जो कभी बीजेपी में नहीं जाएगी।
हम्म। हाँ।
देखिए, पार्टी कभी बीजेपी में नहीं जाती है। लोकतंत्र में आंकड़ा होता है और आंकड़े से चुने हुए विधायक होते हैं, विधायक बीजेपी में जाते हैं, पार्टी नहीं जाती है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
अब हम आपको बताते हैं पीछे पिछले तीन सालों का रिकॉर्ड।
अच्छा।
कर्नाटक में 20 विधायक Congress के टूटकर बीजेपी में, सिद्धारमैया की सरकार गिरी और येदियुरप्पा मुख्यमंत्री बने, बीजेपी में गए।
हम्म। हम्म।
कमलनाथ की सरकार एमपी में गिरा दी गई और 21 से लगभग 20-21 विधायक जो है वो चल गए बीजेपी में Congress के।
हम्म।
तो सर पार्टी नहीं जाती है। और अब अगर आप कह रहे हैं कि पार्टी नहीं गई है तो आपको बता दें कि 1970 के दशक में Congress ओ बनी, Congress आई और Congress ओ बनी और Congress ओ जनता दल में गई।
हम्म।
उसके जगजीवन राम, जिसके सांसद रही सासाराम से मीरा कुमार, वो सब नेता जो है वो Congress ओ में गए और जनता दल में उसको मर्ज कर दिया गया, तो आपकी पार्टी गई, ठीक है।
हम्म।
और आपके विधायक हर बार जाते हैं, हो सकता है कि कुछ दिन में राजस्थान में भी Congress के विधायक बीजेपी में चल जाए, तो पार्टी थोड़ी जाती है, पार्टी नहीं जाती है, पार्टी के चुने हुए सिंबल पे नेता जाते हैं।
कुछ नहीं कहा जा सकता।
कैसे कन्हैया कुमार कम्युनिस्ट से कांग्रेसी बन गए? तो आप क्या कहिएगा कि लेफ्ट नहीं जाता है Congress में?
हम्म।
अरे सर, लेफ्ट का नेता तो जा रहा है Congress में।
हम्म।
हमारे यहाँ लोकतंत्र में संख्या गणित की बात होती है ना, अंक की बात होती है।
हम्म।
2004 में जब लोकसभा का चुनाव हुआ, लोकसभा का चुनाव हुआ तो उस समय लालू आवास पे दिल्ली से सोनिया गांधी और मनमोहन सिंह आए थे। काहे के लिए आए थे?
देखिए, जब जब देखिए जब सोनिया गांधी के खिलाफ जब ये बहस चल रही थी कि सोनिया गांधी विदेशी है, उस समय Lalu Yadav संसद में खड़ा होकर कहते हैं कि सोनिया गांधी इस देश की बहू है, ठीक है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और जब 2004 में जब मनमोहन सिंह की प्रधानमंत्री बनने की बात हुई तो उस समय खुद सोनिया गांधी जो है वो लालू जी के आवास पे जाती हैं और उनको मनाती है कि आप मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाने में हमारा समर्थन कीजिए, ठीक है।
हम्म।
और जब जब बिहार में लगभग कहा जाए तो जगन्नाथ मिश्रा के बाद Congress ख़त्म है, तो Congress का जो नया धार है बिहार में वो RJD ही है।
हम्म।
तो RJD से बगावत लेकर के बिहार में Congress राजनीति नहीं कर सकती है, क्योंकि देखिए बिहार में कौन वोट देगा Congress को और कन्हैया किसका वोट दिलवा सकते हैं। कन्हैया लेफ्ट में भी थे तो बिहार में जो है कन्हैया की जो पार्टी है सीपीआई को वोट नहीं मिलती है सर, वोट माले को मिलती है और नेता कन्हैया बनते हैं, ठीक है।
अच्छा।
और यही चीज़ यहाँ है, कौन उनको हमारे यहाँ जात आधार पे वोट गिरता है, इसको कोई इसमें कोई किसी प्रकार का ये नहीं लगा सकते, हम अनुमान नहीं लगा सकते, वो सत्य है, ठीक है।
ये तो अटल सत्य है, शक नहीं है।
आप मुस्लिम वोट की बात करते हैं, 92 के बाद जिस प्रकार से भागलपुर दंगा हुआ नवासी में Congress के राज में, 90 के बाद एक भी दंगा Lalu Yadav की सरकार में नहीं होने दिया गया, रथ यात्रा रोका गया, तो मुस्लिमों का पूरा आभार जो है, पूरा विश्वास Lalu Yadav उसी समय जीत गए थे, ठीक है।
हम्म। रथ यात्रा रोक दिया गया। हम्म।
फिर आपको वोट कौन करेगा? ब्राह्मण बीजेपी को वोट करती है, भूमिहार, भूमिहार में जब कहा गया कि एक जिला और एक जात की पार्टी बन के रह गई है बेगूसराय की कन्हैया की पार्टी, वो भी आपको वोट नहीं किया।
हाँ, बात तो प्रांत की गाड़ी। हम्म। कैसे समझाइए थोड़ा।
कहा गया ना कि भूमिहार जो है वहाँ पे Tejashwi Yadav ने कहा कि सीपीआई जो कन्हैया की पार्टी वो एक जिला और एक जात की पार्टी बन गई, तो कन्हैया को तो भूमिहार का वोट लेना चाहिए था, वो भी अपना वोट नहीं निकाल पाए।
हम्म। हम्म।
जो स्वर्ण है वो बीजेपी के साथ हैं, जो अति पिछड़ा है वो अधिकतर नीतीश के साथ हैं, और जो भी कॉम्बिनेशन है जो दलित हैं उसमें तीन भाग में बांट दीजिए तो उसमें मुसहर लालू के साथ भी होते हैं, पासवान रामविलास चिराग पासवान के साथ हैं, पासी दोनों साइड चले जाते हैं जो चौधरी हैं, सहनी लोग अति पिछड़ा में ही आ जाते हैं, तो अभी सहनी की पार्टी बन गई है।
सहनी लोग।
तो Congress को वोट कौन करेगा?
हम्म।
कन्हैया किसके वोट दिलवा देंगे? जब वोट ही दिलवा देते तो कन्हैया को Congress में आने की जरूरत नहीं होती, ठीक है।
हम्म।
तो ये एक तरह से कन्हैया अपना पर्सनल सोच रहे हैं कि हम इसको एक तरह से हाइप बनाएं, लेकिन जनाधार की बात करें तो अभी नहीं दिख रहा है। और ये जो तारीफ के पुल बांध रहे हैं, लेकिन एक ज़माना था, एक ज़माना क्या था, आज से 2-3 साल पहले एक ऑडिटोरियम में कार्यक्रम हुआ था तो उन्होंने बोला था कि कौन है राहुल गांधी, जब उनसे सवाल पूछा गया था कि कौन है राहुल गांधी, और आज बोल रहे हैं कि राहुल गांधी हाथ फैलाकर खड़े हैं कि हम मेरे पास आइए।
हाँ। हम्म।
तो ये एक तरह का वो नेता नेता बन गए हैं। नेता का काम होता है कि भाई हाँ, अपने सर को हमेशा सर ही बोलना, ठीक है, ताकि उस उनके उनका जो सर है उसमें वो घुसा रहे।
घूस के साथ टीटी। हम्म। टीटीएम।
हाँ, टीटीएम एक तरह से कहा जाए कि बनिया से जो है आप sir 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 बोलते रहिए, ताकि सर आप बहुत महान है, बहुत महान है, बहुत महान है, हाँ कुछ पद मिल जाए।
ताकि कुछ पद मिल जाए।
तो ये एक राजनीति है।
सबसे अहम सवाल ये है कि कन्हैया कुमार जब Congress में आए हैं तो उनका प्रमोशन हुआ है कि डिमोशन हुआ है?
डिमोशन हुआ है।
कैसे?
अच्छा आप बताइए, पहले
अपना डिमोशन के लिए कोई कहीं से भाग थोड़े जाएगा, प्रमोशन के लिए ना भागता है।
सर मीडिया की डार्लिंग हुआ करती थी कन्हैया कुमार, बनाया गया, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
उसके बाद नरेंद्र मोदी के सामने एक वक्ता के रूप में उसको जाना गया, लोग लोग पसंद भी किया, लोग उनके भाषण को खूब पसंद भी करते हैं।
हम्म, पूरे देश भर में।
अभी भी कल भी जो बयान दिए, भाषण दिए, उसमें को भी लोगों ने पसंद किया। लेकिन देखिए अब क्या हुआ कि पहले कन्हैया कुमार का तर्क नरेंद्र मोदी के सामने था, ठीक है, लेकिन अब कन्हैया कुमार का तर्क बिहार में आ गया।
हम्म
और जो राहुल गांधी के एक तरह से कहा जाए कि अब राहुल गांधी नरेंद्र मोदी के सामने खड़े हो गए, ठीक है, कन्हैया कुमार बिहार में पहुंच गए।
हम्म हम्म।
और कन्हैया कुमार बिहार में किससे लड़ रहे हैं? Tejashwi Yadav से, ठीक है, नीतीश जी से लड़ रहे हैं, ठीक है।
तेजस्वी से, नीतीश से, हम्म।
तो डिमोशन हुआ ना। पहले आपको ख्याति मिली हुई थी कि आप बहुत अच्छे वक्ता हैं, प्रधानमंत्री को कोट करते हैं, और आप कल किसको कोट कर रहे थे?
तेजस्वी को, नीतीश को।
तेजस्वी को, लालू जी को, नीतीश जी को। तो डिमोशन हुआ ना। और बिहार में Congress के कोई ऐसे नेता नहीं हैं जिनको सड़क पर आंदोलन करने का एक तरह से कहा जाए तो देखा गया हो।
हम्म।
और एक हाँ, ऐसी वाले हैं, कपिल सिब्बल का बयान, हम अपना नहीं, Congress के जो ही वरिष्ठ नेता हैं कपिल सिब्बल ने कहा कि एसी वाले नेता खूब हैं और वो सड़क पे नहीं निकलते हैं।
एसी वाले हैं। हम्म।
अब बताइए कन्हैया कुमार तारापुर उपचुनाव में ही क्यों आए,
हम्म। हम्म, सवाल तो बनता है।
कुशेश्वर स्थान में ही क्यों आए? क्यों पप्पू यादव की तरह वो सड़क पे नहीं घूम रहे थे बाढ़ में, कोरोना काल में, शमशान घाट क्यों नहीं घूम रहे थे, अस्पताल में क्यों नहीं घूम रहे? आज वोट लेना है तो हम सबसे बड़े हितैषी हैं, और जब लोगों की मदद करना था तो पप्पू यादव सड़क पे रहेगा।
हम्म।
थोड़ा बहुत तेजस्वी का भी विजुअल आया कि भाई इधर उधर गया, लेकिन मेन जगह पे तो पप्पू यादव ही थे, ग्राउंड पे तो पप्पू यादव ही थे।
हम्म। हाँ, ग्राउंड पे वो थे।
तो आज कन्हैया कुमार को वोट लेना है तो आ गए हैं, लेकिन उससे पहले अभी बिहारी मजदूर बिहार से आने से पहले कितना बार वो ट्वीट कर दिए कि भाई बिहारी मजदूर को लाया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ला तो सकते हैं ना, Congress में चार पांच छह राज्य में सरकार है, इतना तो कर ही सकते हैं ना।
हम्म, इतना तो कर सकता है।
सोनू सूद कर सकता है तो Congress भी तो कर सकती है।
सत्तर साल राज के। हाँ, एक अब।
बीजेपी से तो चलो बोल रहे कि नहीं होगा, नीतीश जी तो पहले ही कह दिए कि हम ऐसा कुछ नहीं करने जा रहे हैं, दो लाख रुपया मुआवजा दिए।
हम्म।
तो उससे पहले आप कहाँ थे? जब बिहार कष्ट में था तो कहाँ थे? कोरोना काल में कहाँ था कन्हैया?
हाँ।
ये सब सवाल है।
तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताएं। फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर ले, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले।